लगता है sania Mirza और उनके फैंस की बददुआओं का असर shoaib malik पर हो चुका है, क्योंकि shoaib malik को बड़ा झटका लगा है। shoaib malik को बांग्लादेश जैसी प्रीमियर लीग से हटा दिया गया है। shoaib malik बांग्लादेशी टीम फॉर्च्यून बरिशाल का हिस्सा है। इस टीम का ही match हो रहा था, तब shoaib malik ने एक ओवर के अंदर तीन नो बॉल्स डाल दी। कई बार ऐसा होता है कि बॉलर्स गलती कर बैठते हैं और एक ही ओवर में तीन नो बॉल्स डाल देते हैं, लेकिन shoaib malik को ये तीन नो बॉल्स बहुत भारी पड़ी है, क्योंकि उनके फ्रेंचाइजी ओनर्स का मानना है कि shoaib malik ने ये नो बॉल्स जानबूझकर दी है। उन्होंने पैसा खाकर एक ही ओवर में ये तीन नो बॉल्स दी है और उन पर match फिक्सिंग का आरोप लगा है। फ्रेंचाइजी ओनर्स को shoaib malik match फिक्सिंग वाले इसलिए लग रहे हैं क्योंकि shoaib malik पाकिस्तान के बेहद एक्सपीरियंस खिलाड़ी है। वो ऑफ स्पिनर है और शानदार तरीके से बॉलिंग के लिए जानते हैं। इतना एक्सपीरियंस खिलाड़ी इस तरह की गलती कैसे कर सकता है? बस इसी कारण फ्रेंचाइजी ओनर्स को लगता है कि shoaib malik ने पैसा खाया है, उन्होंने match फिक्सिंग की है और इसी के लिए अब जिस टीम का वो हिस्सा थे उस टीम से ना सिर्फ उन्हें हटा दिया गया है, बल्कि टीम मालिकों ने shoaib malik के साथ अपना कॉन्ट्रैक्ट ही कैंसिल कर दिया है। फॉर्च्यून बरिशाल टीम के मालिकों ने इस बात की पुष्टि की है। उन्होंने कहा है कि shoaib malik के साथ अब उनका कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। इधर बीपीएल से निकाले जाते ही shoaib malik ने बांग्लादेश छोड़ा और वो दुबई चले गए। जैसे ही ये खबर मीडिया में आई तो सोशल मीडिया पर लोगों ने shoaib malik को ट्रोल करना शुरू कर दिया, ये कहते हुए कि तीसरी शादी की है, अब खर्चे बढ़ गए हैं तो पैसे की जरूरत तो है ही, तो match फिक्सिंग करके ही पैसा कमा रहा है। बढ़ती ट्रोलिंग देख shoaib malik ने अपना क्लैरिफिकेशन दिया है। उनके हिसाब से उन्हें बांग्लादेशी प्रीमियर लीग से निकाला नहीं गया है, बल्कि वो खुद इस प्रीमियर लीग से निकले हैं क्योंकि दुबई में उनके कुछ मीडिया कमिटमेंट्स थे और इसी के चलते उन्हें ये प्रीमियर लीग छोड़ना पड़ा है।